अब हम देखते हैं कि interquartile range क्या होती है, और ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो data science के अंदर बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है when you are dealing with the missing values या नल वैल्यूज़। प्लस आप जब डेटा के साथ कोई आउटलायर्स को रिमूव कर रहे होते हैं तब भी आप इनको डील करते हैं। आउटलायर्स वाला किस्सा आपने सुना होगा कि जब भी आप आउटलायर्स देखते हैं तो IQR के साथ कोई फार्मूला अपनाते हैं और उसकी बेस पे आप आउटलायर्स को निकाल बाहर करते हैं। लेकिन आप interquartile range का अगर मीडियन निकाल लेते हैं या आप डेटा का मीडियन या मीन निकाल लेते हैं तो उससे आप मिसिंग वैल्यूज़ को भी इंप्यूट कर सकते हैं। But on the other side outliers के लिए ये बहुत ही इफेक्टिव वे है। मैं स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ और देखते हैं कि interquartile range होती क्या है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ interquartile range. अब हमारे पास कोई डेटा है, कोई भी डेटा, ठीक है, अगर उसको मैं चार हिस्सों में डिवाइड कर दूं, से फॉर एग्जांपल मेरे पास जो डेटा है उसका एक हिस्सा ये है इतना, दूसरा हिस्सा इतना हो गया, तीसरा हिस्सा इसका इतना हो गया अगर आप गौर करें, और ये हमारे पास बनता है से फॉर एग्जांपल चौथा हिस्सा, ठीक है। अगर आप गौर करें तो हमारे पास ये सेंटर है, उसके राइट साइड पे और लेफ़्ट साइड पे आधा आधा हिस्सा है और उसके दूसरी साइडों पे भी आधा आधा हिस्सा है। आप अगर गौर करें तो यहाँ पे ये जो डब्बा हमारे पास बनता है ये Q1 यानी कि पहला पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट वाले डेटा को हमने डिवाइड करना है। ये हो गया हमारा Q2, ये हो गया जनाब Q2, ये हमारा हो गया जनाब Q3, ठीक है, और ये हमारे पास हो गया Q4। यहाँ तक समझ आ गई। अब हमने करना क्या है, हमने देखना है कि ये भी 25% है, ये भी 25% है और जो नीचे वाला है वो भी 25% है। अगर आप गौर करें तो 25% यानी कि हमने एक रुपये को 25-25 पैसे में डिवाइड कर दिया, ठीक है, एक डेटा को चार हिस्सों में डिवाइड कर दिया। जो उसका मिडल 50% है ना, यानी कि ये जो ग्रीन वाला है 25% और 25%, अगर हम इन दोनों को जमा करें तो ये मिला के बनाते हैं 50% ऑफ द डेटा, 50% ऑफ द डेटा। और यही 50% जो है यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक का डेटा, इसको हम बोलते हैं interquartile range, यानी कि बीच वाला जो 50% है उसको हम IQR बोलते हैं। अब अगर हम फॉर्मूले में देखें तो आप ज़रा ध्यान से गौर कीजिएगा, ये है जी हमारा यहाँ से यहाँ तक Q1 है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि जो Q3 है वो हमारा ये रेड वाला एरिया है, ठीक है, Q3। अब दूसरा जो Q1 है हमारे पास वो है यहाँ से यहाँ तक, अब हमने लेना है ये ब्लू वाला एरिया जो है यहाँ से यहाँ तक, which is called IQR। इसी वजह से जब हम इस, इस तरीके से IQR को निकालते हैं तो बेसिकली हम दो तरीकों से IQR को कैलकुलेट कर सकते हैं। ये जो Q1 है और जो रेड वाला हमारे पास Q3 है, अगर हम इसमें से ये वाली लाइन निकाल देंगे तो हमें ब्लू मिल जाएगी, यानी कि if I do Q3 minus Q1 this will be equal to IQR। ये एक रीज़न है जिसको IQR का फॉर्मूला बोला जाता है, ठीक है। पहला क्वांटाइल और, और तीसरा क्वार्टाइल, पहला क्वार्टाइल और तीसरा क्वार्टाइल में से हमने ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है तो हमारे पास IQR आ जाएगा, यानी कि मिडल 25-25% निकाल के जिसको हम 50% कहते हैं उसको हम डील करते हैं। और यही चीज़ हमारा जो है वो बॉक्स प्लॉट बनाती है। अगर आप गौर करें, जब भी आप कभी बॉक्स प्लॉट देखेंगे, ये सेंटर वाला जो 50 है इसका बॉक्स बना होगा, ठीक है, और ये जो सेंटर वाली लाइन है इसका यहाँ पे इस तरीके से आपके पास मीडियन आएगा, इसको बोलते हैं मीडियन, ठीक है। और जो यहाँ पे है ये है आपके पास Q2, ये है Q3, ठीक है। अब आप अगर गौर करें तो सॉरी, जो पॉइंट है सेंटर वाला उसे हम Q2 बोलते हैं, but on the other side ये हमारा IQR है और यहाँ पे हमारे पास इस तरीके से बॉक्स प्लॉट बनता है, ठीक है। सो मीडियन हमारा सेंटर वाला है, ये हमारी IQR की range है, यानी कि ये जो 50% हमारा डेटा है सेंटर वाला, this is called IQR। और इस सेंटर वाले मिड ट्वेंटी, अ, फिफ्टी परसेंट को हम बोलते हैं interquartile range. अब आपको समझ लगी कि interquartile range क्या होती है, और अब हम देखते हैं कि interquartile range जो है हम किस तरीके से काउंट करते हैं या हम देखते हैं या कैलकुलेट करते हैं। अब interquartile range को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या है, how to calculate. Calculate करने के लिए interquartile range के लिए हम क्या करते हैं, हम एक स्ट्रेटजी अपनाते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, स्टेप 1 में sort the data, sort the data. Same वही रूल जो आप मीडियन के साथ भी करते हैं, डेटा को सॉर्ट कर लें in ascending order, ascending order, ठीक है। असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है कि छोटी वैल्यू से बड़ी वैल्यू की तरफ जाना। जब भी जहाज़ ऊपर की तरफ जा रहा होता है उसको बोलते हैं असेंड कर रहा है, जब ऊपर से नीचे आए इसको बोलते हैं डिसेंड कर रहा है, डिसेंड। ये डिसेंड है, ये असेंड है। तो हम असेंडिंग ऑर्डर के अंदर जब कोई चीज़ ले जाते हैं छोटी से बड़ी की तरफ हम उसे जो है वो सॉर्ट करते हैं। सेकंड हम क्या करते हैं, दूसरा स्टेप हमारे पास ये होता है कि हम जो है क्वार्टाइल्स फाइंड करते हैं, ठीक है। Number 2 is find the quartiles.
क्वार्टाइल्स फाइंड करेंगे। क्वार्टाइल्स क्या होता है कि क्यू वन आपने फाइंड करना है, क्यू टू फाइंड करना है, क्यू थ्री फाइंड करना है, क्यू फोर फाइंड करना है। क्योंकि हमारे पास interquartile range के लिए Q three and Q one ज़रूरी है, तो हम सिर्फ इन दोनों को फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। So find the quartiles. Then हमारा जो तीसरा स्टेप होगा, number three is subtract, subtract sorry not subtract, subtract Q one from Q three. जो हमारा फार्मूला है जो मैंने पहले आपको बताया, क्यू वन को क्यू थ्री में से निकालना है। सो इसका फार्मूला होगा Q three minus Q one which is equal to I Q R. तो जब हम इसमें से निकाल लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, IQR आ जाएगा। से फॉर एग्जांपल मेरे पास एक डेटा सेट है, आपने मुझे इसका IQR बताना है। सो मैं यहाँ पे डेटा सेट लिखता हूँ पाँच दो छः आठ पंद्रह बारह अठारह बीस अठारह बाईस बीस कर ले, ठीक है। अब इसका आपने IQR मुझे फाइंड आउट करके देना है, IQR इसका आपने फाइंड आउट करके देना है। लेट्स सी आप किस तरीके से करते हैं। चलें जी, स्टार्ट हो जाए। यहीं पे आप अपना टाइम लें, आपके पास एक मिनट है और एग्जैक्टली एक मिनट के अंदर फिर मैं स्टार्ट कर दूंगा आपको बताना कि IQR कैसे फाइंड आउट किया जाता है। और अगर आप उस फॉर्मूले तक पहुंचे हुए जिस तरीके से मैं कर रहा हूं, सो दैट शोज़ के आपको सही तरीके से IQR फाइंड करने आ रहा है। मैं साथ साथ हल्का हल्का काम करता हूँ ताकि आपको याद आ जाए। तो पहले तो करेंगे हम सॉर्टिंग। सॉर्टिंग कैसे करेंगे, मैं डेटा को दो पाँच छः आठ बारह पंद्रह अठारह बीस बाईस सॉर्टिंग कर ली। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ वैल्यूज़ है मेरे पास, ठीक है। तो अब मैंने क्या करना है, इनके क्वार्टाइल्स देखने हैं और उसके लिए हम क्या करेंगे, हम चेक करेंगे कि हमारी एक्सट्रीम्स कहाँ कहाँ पे आती हैं, उसकी बेस पे हम कोई भी क्वार्टाइल्स इसके जो हैं वो फाइंड आउट कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल अगर इन इस इसके क्वार्टाइल्स मेरे पास, बाकी तो हम इसको कैलकुलेट करके देख लेंगे, अगर मेरे पास क्यू थ्री आता है एटीन और क्यू वन अगर मेरे पास आता है से फॉर एग्जांपल सिक्स, तो मेरे पास जो IQR होगी that will be equal to twelve which is equal to eighteen minus six, ठीक है। तो इस तरीके से मेरे पास IQR की range आ जाएगी, यानी कि Q three minus Q one simple है, बहुत सिंपल है, is equal to I Q R, तो अठारह माइनस छः इज इक्वल टू बारह which is equal to I Q R. तो IQR मेरे पास आ गया जनाब अली बारह। अब होता क्या है, हम IQR के साथ क्यों इसको मल्टीप्लाई, अ, क्यों इसको निकालते हैं IQR को, उसकी रीज़न ये होती है कि जब हमारे पास IQR आ गया, इसका मतलब ये है कि ये हमारे पास है interquartile range, ठीक है, ये हमारे पास आ गई और नीचे जितनी मेजर्स लिखी होती हैं अगर आप यहाँ से यहाँ तक काउंट करेंगे तो ये बारह होंगी। बाय द वे यहाँ पे आ गया IQR आपका, ये मीडियन की लाइन होगी, मीडियन की, it's not mean, it's a median, ठीक है, और IQR ये यहाँ से यहाँ तक हो गया। फिर आपके पास आती हैं इस तरीके से विस्कर्स, ठीक है, और विस्कर्स के बाद में आपके पास जो चीज़ आती है दैट इज़ एक्चुअली आपके आउटलायर्स। और अब हम देखते हैं कि किस तरीके से हमें जो IQR मेथड है वो आउटलायर्स के साथ किस तरीके से हमारे पास रोबस्टनेस शो करता है, ठीक है। अब आपका IQR कितना है आप मुझे चैट में बताएंगे। ओके, सो जो भी आपका IQR आया दैट्स गुड। अब आपको मैं दो तीन स्ट्रेटजीज यहाँ पे बता देता हूँ कि हमारे पास जो मेन चीज़ें हैं वो कौन-कौन सी हैं। ये एक बॉक्स प्लॉट होता है और बॉक्स प्लॉट के थ्रू हम IQR को अच्छे से समझ सकते हैं। अगर हमारा ट्वेंटी फिफ्थ परसेंटाइल हो, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का डेटा, इसको क्यू वन बोलते हैं, ठीक है, यहाँ तक क्यू वन है, सेंटर वाला आपका होता है क्यू टू, ठीक है, ये वाला जो पॉइंट होता है इसको बोलते हैं क्यू थ्री, ठीक है, ये क्यू टू है जिसको मीडियन कहते हैं, ये क्यू वन है, मतलब यहाँ तक वन है, यहाँ तक टू है, फिर उससे आगे यहाँ तक थ्री है, एंड देन आपके पास दूसरा डेटा आता है। क्यू थ्री को हम सेवेंटी फिफ्थ परसेंटाइल भी बोलते हैं। क्यों? जब क्यू वन, क्यू टू और क्यू थ्री लिखा जाएगा तो आप देखें कि पच्चीस जमा पच्चीस जमा पच्चीस ये आपका बन जाएगा पचहत्तर परसेंट, यानी कि पचहत्तर परसेंट डेटा क्यू थ्री तक आता है। ये आता है ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो इस वजह से इसको ट्वेंटी फिफ्थ परसेंटाइल बोलते हैं और क्यू थ्री को सेवेंटी फिफ्थ परसेंटाइल। अब इसको बोलते हैं IQR range. होता यह है जब क्यू वन में से IQR के साथ 1.5 मल्टीप्लाई किया जाए और Q1 में से माइनस करें ना हम, यानी कि Q1 minus IQR multiplied by 1.5, तो उसके बाद जो वैल्यूज़ आती हैं उन्हें हम आउटलायर्स बोलते हैं, यानी कि ऐसी वैल्यूज़ जो इस फार्मूले से बाहर हों। इस वजह से IQR हम फाइंड आउट करते हैं। ऑन दी अदर साइड इसमें Q3 से हमने राइट साइड पे जाना है तो हम करेंगे Q3 प्लस, यहाँ पे हमने माइनस किया क्योंकि हमने बैक साइड पे जाना था, प्लस किया क्योंकि राइट साइड पे जाना था, because this is a zero scale और इस साइड पे पॉजिटिव है, इस साइड पे नेगेटिव है, तो हमने लोअर से मैक्सिमम जो हमारे पास, अ, जो, अ, विस्कर्स हैं उनको देखना है हमने, ठीक है। सो इसके बाहर ये एक्सट्रीम वैल्यू यहाँ तक हो सकती है, इसके बाहर जितनी वैल्यूज़ हैं इसको हम आउटलायर्स कहते हैं। ये फार्मूला याद रखें जिसको हम 1.5 मल्टीप्लाइड बाय IQR बोलते हैं, यानी कि IQR को 1.5 से जब मल्टीप्लाई किया जाए तो उसके बाद जो भी वैल्यू आएगी उसको हम बोलते हैं आउटलायर। लेकिन आपने या तो वो Q1 में से माइनस करनी है ये वैल्यू, ठीक है, ये वाली चीज़, या आप Q3 में प्लस करेंगे। सो ये हमें राइट साइड पे ले जाएगा, ये हमें लेफ्ट साइड पे ले जाएगी। And this is how you can actually find outliers. और इसी वजह से हमारे पास जो IQR की range होती है, यानी कि interquartile range जो है, ये हमारे सामने अच्छा परफॉर्म करती है, because if we have any kind of outliers तो हम इस IQR मेथड के थ्रू उन्हें रिमूव कर सकते हैं। सो इसको हम बोलते हैं interquartile range, सही है। तो हमने तीन स्टेप किए। पहला था हमारा कि हम किस तरीके से IQR को फाइंड करते हैं, दूसरा था कि IQR को इम्प्लीमेंट करके हम कैसे आउटलायर जो हैं उन्हें रिमूव किया जा सकता है। अब मैं आपको, अ, डायरेक्टली कोड दिखाता हूँ कि हमारे पास क्या इम्पैक्ट आता है when we deal with outliers in Python, ठीक है। सो लेट्स सी, ये स्क्रीन आपके सामने नज़र आ रही होगी। मैं यहाँ पे अपना कोड पुट इन करता हूँ और आपको फिर कोड में बारी-बारी समझाता हूँ। सबसे पहली चीज़, हमने ये तीन लाइब्रेरीज यहाँ पे इंपोर्ट की। ये हमने कोई भी एक रैंडम डाटा बना लिया, ठीक है, जानबूझ के इसमें मैंने डाल दिए आउटलायर्स। फिर हमने क्या किया, Q1 फाइंड करने के लिए आपको ये वाला फार्मूला लिखना है, यानी कि नमपाई का परसेंटाइल मेथड, और आपने बताना है कि डेटा का जो 25% डेटा है, यानी कि डेटा का पहला क्वार्टर, वो है Q1, जैसे मैंने आपको बताया था। फिर डेटा का 75% जो है उसको हम बोलते हैं Q3। तो हमने सिर्फ Q1 एंड Q3 निकाल लिया, ठीक है। Q2 अगर आपने निकालना है तो you can write down like this, np dot percentile, और आप यहाँ पे लिख देंगे डेटा कॉमा 50।
तो ये हो जाएगा क्यू टू। इसी तरीके से आप क्यू फोर भी निकाल सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हमें वो चाहिए ही नहीं, क्योंकि IQR के लिए सिर्फ वन और थ्री चाहिए हमें। सो हमने निकाल लिया, इसको इसके से माइनस करेंगे तो हमारे पास IQR आ जाएगा। फिर IQR को जब हम 1.5 से मल्टीप्लाई करते हैं, ये जो इक्वेशन मैंने लिखी है दैट शोज अस कि आपका जो IQR मेथड है ये हमें एक लोअर बाउंड दे देगा और एक अपर बाउंड दे देगा, एग्जैक्टली सिमिलर टू दिस। अगर आप गौर करें यहाँ पे हमारे पास लोअर बाउंड भी है, ये वाला जो है हमारे पास लोअर बाउंड है ये वाला, और ये हमारे पास अपर बाउंड है। इन एक, इस एक range के बाहर जो चीज़ होगी उसको हम आउटलायर बोलेंगे। और यही चीज़ मैंने यहाँ पे आपको दिखाई हुई है कि आउटलायर हमारे पास क्या है जब हम लोअर बाउंड और अपर बाउंड से बाहर जाएंगे। तो हमने lower bound upper bound define कर ली है, फिर हम डेटा में लोअर बाउंड और डेटा का अपर बाउंड, इसमें से जो भी चीज़ हमारे पास आएगी उसको हम बोलते हैं आउटलायर्स। यहाँ पे हमने वो लिख दिया और यहाँ पे हम डेटा के आउटलायर्स के बगैर जो है वो डेटा यहाँ पे ले आएंगे। इसका मतलब होता है नो, ठीक है। सो डेटा नो आउटलायर्स, तो वो हम डेटा बना लेंगे and then we can have a look. इसको मैं रन करता हूँ, ये कोड मैं आपको दे दूंगा, डोंट वरी अबाउट दैट। अब आप चेक करें कि यहाँ पे हमारे पास दो आउटलायर्स हैं, ओरिजिनल डेटा विद आउटलायर्स। ये जैसे हमारे पास आउटलायर्स है, आपने देखा कि हमारा ब्लॉक पिचका हुआ प्लॉट बना था and then it doesn't show anything very anything specific in the data set. लेकिन जैसे ही मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ ताकि हमारे पास ये और भी अच्छे से बन के आए। अब जैसे ही हमने यहाँ पे आउटलायर्स रिमूव करने के बाद डेटा को प्लॉट किया तो हमारा डेटा खुल के सामने आया। So now we can have a nice look on the data set. और जब डेटा सेट और भी बड़ा होता है, क्योंकि ये तो सिर्फ एग्जाम्पल डेटा सेट है, आउटलायर्स का बड़ा मसला होता है। So we can actually think about removing the outliers using IQR method, और जिससे क्या होगा, हमारा जो डेटा है वो रोबस्ट होके सामने आएगा और डेटा की प्लॉटिंग अच्छी होगी, क्योंकि आपको पता है कि सेंट्रल टेंडेंसी प्लस उसका डिस्पर्शन बड़ा मैटर करता है। तो आउटलायर जो है वो डेटा को ख़राब भी करते हैं और डेटा में से इनपुट जो है वो उसको एक तरफ स्क्यू भी करते हैं। We will think and learn these topics later on, but अब जो चीज़ आपको समझनी वो ये है कि सेंट्रल टेंडेंसी के साथ डिस्पर्शन जो है, जो रेट है स्प्रेड का, वो बड़ा मैटर करता है अगर वो विदाउट आउटलायर्स हो। Range का प्रॉब्लम था वो आउटलायर्स के साथ थी। स्टैंडर्ड डेविएशन, सॉरी, जो IQR मेथड है this is robust on outliers क्योंकि इट कैन डिटेक्ट आउटलायर्स। तो ये हमारे पास दो चीज़ें जो है हमने देख ली। First one was range, the second one was IQR। अब हम तीसरे की तरफ चलेंगे विच इज कॉल्ड वेरिएंस।